Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग <coughs> hospital and clinical pharmacy का चैप्टर नंबर टू है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं डिफरेंट कमिटीज इन हॉस्पिटल। अगर कुछ लोग आप लोगों में से हॉस्पिटल गए हो और या जाने से तो पता नहीं चलेगा, लेकिन हाँ अगर वहां पे कुछ लोगों ने काम किया है अगर, तो वहां तुम लोग जानोगे वहां पे कुछ कमिटीज होती हैं। कमिटी क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ मेंबर बना दिया जाता है हॉस्पिटल के स्टाफ को लेकर ही, ठीक है ना, उसमें डॉक्टर्स होते हैं, फिजिशियन होते हैं, जो बड़े बड़े हॉस्पिटल होते हैं, उनमें से कुछ मेंबर्स को लेकर के जो हॉस्पिटल में काम करते हैं, डॉक्टर से लेके जो लोअर जो वर्कर होते हैं, उनको लेकर के ग्रुप बना दिया जाता है जो अलग अलग मैटर्स में क्या करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। तो अपने पास यानी कि हमारे कोर्स में केवल ये तीन चीजें हमको देखनी है, फार्मेसी एंड थेरेपेटिक कमेटी को समझना है, hospital formulary को समझना है और infection control committee को समझना है। इसमें ही मेन मेन हमें ऑब्जेक्टिव फंक्शन वगैरह पे ध्यान देना है, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। क्लियर है? तो इसीलिए ये चैप्टर कहीं ना कहीं छोटा सा है और बेसिक चैप्टर है। अगर नॉलेज थोड़ा सा बेसिक समझ जाओगे तो फिर यहां बातें थोड़ा सा मन से भी बना के लिख सकते हो। आओ देखते हैं कैसे बेसिक चैप्टर है ये। तो देखो सबसे पहले क्या है, यहां पर हम लोगों ने कमेटी को समझने की कोशिश की है। कमेटी क्या होता है? अ ग्रुप ऑफ पीपल, है ना, लोगों का ग्रुप होता है, अपॉइंटेड, जिसे अपॉइंट किया जाता है फॉर अ स्पेसिफिक फंक्शन, कुछ खास काम करने के लिए by larger group. Larger group का मतलब क्या होता है, जैसे कि हॉस्पिटल एक बहुत बड़ा ग्रुप है, उस पूरे के द्वारा एक छोटा ग्रुप तैयार किया जाएगा और वो उसी के अंदर के स्टाफ होते हैं। And typically consisting of members of that group, उस ग्रुप के ही। और जनरली क्या होता है, टिपिकली मतलब आमतौर पर उसी लार्जर ग्रुप के कुछ मेंबर्स होते हैं, है ना। हॉस्पिटल बहुत बड़ा होता है, उसमें दो चार डॉक्टर्स को लेकर के और दो चार नर्स और स्टाफ को लेकर के एक ग्रुप बना दिया जाएगा, ठीक है। या इसको हम अलग तरीके से समझें, क्या है यहां पर, अ पर्सन और ग्रुप ऑफ पर्सन। कमेटी क्या होती है, ए पर्सन, ठीक है, या ग्रुप ऑफ पर्सन इलेक्टेड और अपॉइंटेड, जिनको चुना जाता है या अपॉइंट किया जाता है टू परफॉर्म सम सर्विस, कुछ सर्विस देने के लिए और फंक्शंस करने के लिए, so as to investigate, report on, act upon a particular matter, जिससे कि वो लोग क्या कर सकें, उसको इन्वेस्टिगेट कर सकें, जो मैटर, जिस मैटर को लेकर के उनको बनाया गया है उस मैटर को इन्वेस्टिगेट करें, उसके ऊपर रिपोर्ट दें, उसके ऊपर काम करें, एक्ट करें उस पर्टिकुलर मैटर को लेकर के। तो कमेटी का मतलब जनरली यही होता है, ग्रुप ऑफ पीपल जिनको कि हमने कुछ टास्क दे दिया है कि आपको इस खास मैटर को लेकर के ही सारी निगरानी रखनी है। अब hospital committee की बात कर लें तो hospital committees are regular standing committee. Standing हो गया स्थायी, एक लगातार रेगुलर स्थायी कमेटियां होती हैं, कभी ऐसा नहीं कि टूट फूट जाएं या हट जाएं। प्रिस्क्राइब्ड बाय रेगुलेटरी एजेंसीज, जो कि रेगुलेटरी एजेंसी होती है जो रेगुलेट करती है, उनके द्वारा प्रिस्क्राइब की गई हैं, या डीम्ड, जिनको माना गया है जरूरी बाय हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है ना। डीम्ड होता है ना जो मान्यता प्राप्त है, जिनको मान्य, मान्यता मिल जाती है, तो डीम्ड नेसेसरी, जिनको माना गया है, जरूरी माना गया है हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा इन फॉर्मुलेटिंग क्यों माना गया है? क्योंकि ये फॉर्मुलेट करेंगे policies, coordinating and monitoring hospital wide activity. ठीक है, ये जो कमेटी बना दी जाती है हॉस्पिटल की, वो पॉलिसी बनाएँगी, कोऑर्डिनेट करेंगी, मॉनिटर करेंगी पूरे हॉस्पिटल वाइड, जितनी पूरे हॉस्पिटल में एक्टिविटी गतिविधियाँ चल रही हैं, एक पेशेंट से लेके आपका क्या कहते हैं, हम कह रहे हैं जो आपको किसी जो स्टाफ को पेमेंट देना है उससे लेकर के हर एक चीज को लेकर के सबके लिए कमेटी बनी हुई होती है। That are considered critical in delivery of quality health care service. और खास करके जो कमेटी होती है वो ये देखती है कि हॉस्पिटल से क्वालिटी हेल्थ केयर सर्विस एक पेशेंट को मिले। क्लियर है बातें? तो कहीं ना कहीं ये हमारे पास क्या हो गया, hospital committee और कमेटी को लेकर के जनरल बातें हो गई। अब introduction to different committees, hospital में कौन-कौन सी कमिटीज होती हैं? तो hospital committees play an important role in management and decision making. Manage, manage करने को और डिसीजन लेने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। Hospitals are organised into different department. जाहिर सी बात है हॉस्पिटल में कई सारे डिपार्टमेंट होते हैं ना, आई डिपार्टमेंट अलग है, ठीक है, उसके बाद क्या कहते हैं गैस्ट्रो अलग है, ठीक है, तो सबके जो डिपार्टमेंट्स हैं वो सारे क्या हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो hospital are organise into different departments, कई सारे डिपार्टमेंट में ऑर्गेनाइज है। There are many issues of more than one department, ठीक है ना, यहाँ कई सारे इश्यूज हैं जो एक से ज्यादा डिपार्टमेंट में होते हैं, इश्यूज कई तरह के हो जाते हैं कई बार। These issues need people in different roles and with different expertise. अब जो अलग-अलग इश्यूज आ रहे हैं, मान लो कहीं पेशेंट को देखने को लेकर के इशू आ रहा है, पेशेंट की केयर को लेकर इशू आ रहा है, कहीं फाइनेंशियल को लेकर इशू आ रहा है, कहीं पर किसी और चीज को लेकर इशू आ रहा है, तो हर जगह अलग-अलग लोगों का जो उसमें एक्सपर्ट है उसको लेकर के वहाँ पे जरूरत होगी कि उस फील्ड का बंदा वहाँ पर हो, ठीक है ना। तो these issue need people, in issues को जरूरत होती है लोगों की इन डिफरेंट रोल, अलग-अलग रोल करने के लिए, विद डिफरेंट एक्सपर्टीज। एक्सपर्टीज मतलब उनको उस फील्ड का एक्सपीरियंस होना चाहिए। To collectively take suitable decision and action, जिससे कि वो कलेक्टिवली एक सुटेबल डिसीजन ले सके और एक्शन ले सके उस इशू को ठीक करने के लिए। बात समझ में आ रही है? अब depending upon the types of issue in hospital various committees are formed. कई सारी कमिटीज बनती हैं, देखो जरा यहाँ पे फार्मेसी एंड थेरेपेटिक कमिटी, ये अपने कोर्स में भी ये पढ़ना है। क्वालिटी इंप्रूवमेंट कमिटी ये अपने कोर्स में नहीं है। infection control committee अपने कोर्स में है। फार्माकोथेरेप्यूटिक कमिटी ये अपने कोर्स में नहीं है। डिजास्टर मैनेजमेंट है ना, अचानक से भूकंप आ जाए या हॉस्पिटल में कहीं आग लग जाए। Ethics committee, clinical committee, internal complaint committee for prevention of sexual harassment, जो वर्कर्स रहते हैं वहां पे फीमेल वर्कर्स रहते हैं, ठीक है ना। Grievance redressal and disciplinary action committee, कोई पेशेंट है उसके बाद कुछ बुरा बर्ताव हो गया है, तो इस तरह से कई सारी कमेटी होती हैं। अपने कोर्स में केवल दो ही कमेटी हैं, ठीक है, एक और दो। तो हॉस्पिटल, बहुत बड़े-बड़े हॉस्पिटल जो होते हैं, छोटे-मोटे हॉस्पिटल की बात अलग है, उनके अंदर ये सारी कमिटीज होती हैं। अपने कोर्स में हमको केवल दो पे मेन फोकस करना है। बात समझ में आ गई? तो शुरू करें अपनी पहली committee, pharmacy and therapeutic committee. तो कहां बात समझ में आ गई, कमेटी केवल इतनी नहीं होती, कमेटी बहुत सारी होती है, अपने कोर्स में केवल दो है। Okay, pharmacy and therapeutic committee जो पॉलिसी फ्रेमिंग, ये जो कमेटी होती है ये पॉलिसी बनाती है एंड रिकमेंड करती है रिकमेंडिंग बॉडी होती है, पॉलिसी बनाने वाली और रिकमेंड करने वाली कि क्या चीज आगे की जाए। किसको रिकमेंड करेगी? मेडिकल स्टाफ को और एडमिनिस्ट्रेशन को of the hospital on matter related to rational use of drugs. इस कमेटी का, क्योंकि फार्मेसी एंड थेरेपेटिक है तो दवाइयां और थेरेपेटिक, इस कमेटी का सबसे मेन उद्देश्य क्या है, सबसे मेन काम क्या है कि ये रैशनल यूज ऑफ ड्रग्स को लेकर के अपना क्या करती है, पॉलिसी बनाती है और रिकमेंड करती है, ठीक है, मेडिकल स्टाफ को, एडमिनिस्ट्रेशन को। इसके अंदर comprising members from various department of the hospital, hospital के अंदर से ही अलग-अलग डिपार्टमेंट से मेंबर्स को चुन करके ये कमेटी बना दी जाती है। तो pharmacy and therapeutic committee clear हो गई। इसका मेन उद्देश्य क्या होता है, क्या होता है? रैशनल यूज ऑफ ड्रग्स को लेकर के काम करने का काम रहता है इसका, ठीक है। बात समझ में आ गई, आगे आते हैं। अब इसके ऑब्जेक्टिव वगैरह फटाफट देख लें। अब देखो ऑब्जेक्टिव में क्या रहेगा, तीन ऑब्जेक्टिव मेनली है, एडवाइजरी, एडवाइस देना, एजुकेट करना और safe and rational use of drugs, ठीक है। एडवाइस करेगी तो to assist in formulation of policy regarding evaluation, ठीक है ना, ये एडवाइस करती है। एडवाइजरी ऑब्जेक्टिव के अंदर क्या आ जाता है इसका कि ये पॉलिसी रिगार्डिंग एवोल्यूशन, जो पॉलिसी बनी है उसको इवैल्यूएट करना, जांचना कि सही है, सिलेक्ट करना, and therapeutic use of drugs in the hospital, ठीक है, जो पॉलिसीज ड्रग्स को लेकर बनी है उसको इवैल्यूएट करेगी, सिलेक्शन, ड्रग्स के सिलेक्शन को लेकर के बात करेगी और उसके थेरेपेटिक यूज को लेकर के हॉस्पिटल में क्या करेगी, बात करती है, ये असिस्ट करती है एक तरह से, असिस्ट मतलब एडवाइस देती है। To advise medical staff, medical staff और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन को क्या करती है, ये एडवाइस देती है अबाउट ऑल मैटर्स, उन सारे मैटर्स के अंदर regarding drug use including investigational drug, सारे ड्रग्स को लेकर के जितने भी यूज हो रहे हैं हॉस्पिटल के अंदर उसको लेकर के एडवाइस देती है। यहां तक कि हॉस्पिटल के अंदर अगर कोई इन्वेस्टिगेशन यानी कि क्लिनिकल ट्रायल्स वगैरह चल रहे हैं, ठीक है, इन्वेस्टिगेशनल ड्रग्स हैं, तो उनको लेकर के भी वो एडवाइस कर, एडवाइस करना समझ रहे हो ना, पूरी जानकारी देती है कि कैसे क्या ड्रग्स हैं वगैरह वगैरह, क्या इसके मिसयूज हैं, क्या साइड इफेक्ट वगैरह होते हैं, सारी चीज जानकारी देती है। To advise pharmacist about effective drug distribution, है ना, ड्रग को इफेक्टिवली कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए एंड कंट्रोल किया जाए, ठीक है, उसके बारे में बात करती है ये। To give recommendation about the drug to be stocked, कौन से ड्रग को स्टॉक करना है, ठीक है, इन पेशेंट केयर एरिया, जहां पेशेंट एडमिट होते हैं वहां पे कौन से खास ड्रग्स हैं जिनको स्टॉक करके आपको हमेशा रखना है, इन सब चीजों के बारे में क्या करती है, एडवाइस करती है, ठीक है। अब चार पॉइंट है, तुम लोग कोई दो पॉइंट याद करके लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव, अच्छा मान लो दो नंबर का क्वेश्चन आ गया तो उसमें केवल तीन पॉइंट दे दो, एक, दो और तीन, और एक एक पॉइंट लिख दो। अब तीन नंबर में है तो थोड़ा सा ठीक है करना पड़ेगा, और पांच नंबर में तो खैर खाली ऑब्जेक्टिव आएगा नहीं, इसके साथ कुछ ना कुछ पक्का आएगा। एजुकेशनल में मैं जाहिर सी बात है सबको एजुकेट करेगी एक तरह से। To assist in the formulation of policies to meet the need of professional staff, है ना, क्या करती है, असिस्ट करती है फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसी। वहां पे क्या किया था, एवोल्यूएट किया था, जांचा था, यहां पर क्या करती है, असिस्ट करती है कि पॉलिसी बने जिससे कि जो प्रोफेशनल स्टाफ है उसको उसकी जरूरतें पूरी हो सके। गेटिंग कंप्लीट करंट नॉलेज, जिससे कि जो करंट नॉलेज है, है ना, हम लोग होते क्या है, मान लो जैसे कि जो डॉक्टर्स वगैरह होते हैं अपने टाइम पे पढ़ाई करके आ गए हैं, तो मान लो कोई नई ड्रग्स आ गई है, नई थेरेपेटिक वो आ गया है, क्या कहते हैं <clears throat> तरीके आ गए हैं, तो किस तरीके से एक डिजीज को नए तरीके से ठीक करने का तरीका आ गया, नई मेडिसिन आ गई, तो वो सब अपडेट होना चाहिए डॉक्टर्स को, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं वो काम ये कर रही है, ठीक है। Current knowledge about the drugs and their use, drugs और उसके यूज को लेकर के करंट आज की डेट में क्या उसका यूज हो रहा है, कौन सी ड्रग्स बैन की जा रही है, हटाई जा रही है, सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं, एजुकेट करते हैं उसको लेकर के। To review adverse drug reaction, है ना, अगर एडवर्स ड्रग रिएक्शंस होते हैं, मान लो पे हॉस्पिटल के अंदर कुछ लोगों को रिएक्शंस कर गई हैं, तो उसको रिव्यू करते हैं, कैसे हो गया, क्या हो गया, क्या वजह रही रिएक्ट करने की, ठीक है। And also provide hospital formulary system, ये पढ़ेंगे, ये भी अपने कोर्स में आएगा आगे जा करके, ठीक है। Hospital formulary सिस्टम, हॉस्पिटल की जो फॉर्मुलरी होती है, उम्मीद कर रहा हूं अब फॉर्मुलरी वर्ड समझ में आता होगा, एक छोटी सी किताब होती है जिसके अंदर सारे ड्रग्स की नॉलेज होती है। To look after management of training programme, अब जो नए नए लोग भर्ती हो रहे हैं, लोअर स्टाफ से लेकर के सारे बड़े स्टाफ यानी डॉक्टर्स वगैरह, उनकी ट्रेनिंग वगैरह को लेकर के देख दे, एजुकेट करती है for professional staff involve in drug use, खासकर उन लोगों में जो स्टाफ ड्रग यूज के अंदर इस्तेमाल होने वाले हैं, जैसे कि फार्मासिस्ट वगैरह हैं, नर्स वगैरह हैं, ठीक है, उनकी ट्रेनिंग को लेकर के एजुकेशनल प्रोग्राम को ये देखती है। बात समझ में आ गई। और लास्ट में safe and rational use of drugs को लेकर के ये सारे काम को चेक करती है। क्लियर है, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव हो गया। अब कंपोजिशन की बात करें बेटा, तो कंपोजिशन में देखो ये तुम्हें ध्यान रखना है, इसमें क्या रहने वाला है, एक फार्मासिस्ट रहता है, एटलीस्ट थ्री फिजिशियन रहते हैं, कम से कम तीन फिजिशियन होंगे, अ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन और his her his oblique her designated person, ठीक है ना। इसके अंदर खुद एक हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि जो हॉस्पिटल जिसका है, ठीक है ना, जो मैनेज कर रहा है वो खुद रहेगा या उसके द्वारा डिजाइन किया हुआ एक इंसान रहेगा, या ex officio member of the committee, committee का कोई पुराना मेंबर है उसको हम ले लेंगे। The physician may be appointed as the chairman, जो फिजिशियन होता है इसको हम चेयरमैन, कमेटी का चेयरमैन बना देते हैं। The pharmacist is designated as the secretary, और जो फार्मासिस्ट होता है उसे सेक्रेटरी, सेक्रेटरी समझते हो ना, सचिव, ठीक है ना, तो उसको हम लोग क्या बना देते हैं, सेक्रेटरी ऑफ कमेटी बना देते हैं। यानी कि मेन हेड कौन रहता है, फिजिशियन रहता है। इतनी बात अगर लिख देते हो तो भी चल जाएगा। और उसके बाद one representative from each department. अब डिपार्टमेंट जितने भी होते हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट हो सकते हैं हॉस्पिटल के अंदर, सर्जरी का, इंटरनल मेडिसिन का, क्लिनिकल फार्माकोलॉजी का, माइक्रोबायोलॉजी का, नर्सिंग का, न्यूट्रिशन का, ठीक है, उसके बाद कार्डियोवास्कुलर का, जितने भी तुम ले सकते हो डिपार्टमेंट, वो डिपार्टमेंट यहां लिख सकते हो। तो ये इसका कंपोजिशन अगर इतना लिखते हो, दो मार्क्स का क्वेश्चन है तो पर्याप्त है। उसके बाद होता क्या है, कमेटी और उसके अंदर कई बार सब कमिटीज होती हैं, ये मेन कमेटी बन जाती है, उसके अंदर सब कमिटीज बनाई जाती हैं। तो देखो अगर सब कमेटी वाला भी लिखना है, कमेटी वाला पार्ट, कंपोजिशन वाला पार्ट पांच ही नंबर में आ गया है, तो इसको लिख करके समझो बात को। मेडिकल स्टाफ जो फिजिशियन होगा हमारा, ठीक है, ये चेयरमैन या को चेयरपर्सन, ठीक है, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन, ये डायरेक्टर रहता है। हॉस्पिटल का जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है मेन, वो तो डायरेक्टर रहता ही है, और फार्मासिस्ट क्या रहता है, सेक्रेटरी स्टाफ बन जाता है, ज्वाइंट सेक्रेटरी बन सकता है। अब उसके बाद इसको थोड़ा सा और बड़ा करके दिखाना है, तो इसमें एक और फ्लो चार्ट है हमारे पास, देखते हैं हम लोग दिस, या फिर हम लोग मेडिकल स्टाफ, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन और फार्मासिस्ट। तो मेडिकल स्टाफ में यहां पर क्या आ गया, यहां पर चेयर आ गया, चेयरमैन आ गया, ठीक है, ये क्या, आ, ठीक है, चेयरमैन आ गया, ये डायरेक्टर आ गया, ये कौन हो गया, डायरेक्टर हो गया, और फार्मासिस्ट क्या हो गया, सेक्रेटरी हो गया। अब इसके अंडर में फिर फर्दर कमेटी बना दी जाती है। एक कमेटी रहेगी जो कैंसर को लेकर के डिपार्टमेंट रहेगी, एक एंटी इन्फेक्टिव की बना दी जाएगी, एक डिपार्टमेंट में कार्डियोवास्कुलर ये सब ऐड कर दिए जाएंगे, एक में गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ऑटोनॉमिक्स ये ऐड कर दिए जाएंगे, एक डिपार्टमेंट में ये वाले ले लिए जाएंगे, एक डिपार्टमेंट में ये ले लिए जाएंगे। जब कोई बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, ठीक है ना, तो वहां पे हम लोग सब कमिटीज बना सकते हैं कमेटी के अंदर। जो ये कमेटी क्या करेंगे, इनको काम दिया जाएगा, ये फर्दर ऊपर रिपोर्ट कर देंगे आकर के। क्लियर है बातें? ये अपने अपने डिपार्टमेंट की वही सारी बातें जो ऑब्जेक्टिव वगैरह थी वो सब चेक करेंगी और ऊपर रिपोर्ट करेंगी, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये अगर बड़े लेवल पर आता है तो इस तरह लिख दोगे, अदरवाइज लिख दोगे कि हाँ इसके नीचे सब कमिटीज हो सकती हैं, ठीक है, या यहां पे लिख सकते हो कि यस, इस तरीके से यहां पर क्या हो सकती हैं, सब कमिटीज, ठीक है ना, सब कमिटीज इसके नीचे आ जाएंगी। क्लियर है बातें? तो बहुत ज्यादा नहीं सोचना है, जितना डिपार्टमेंट है जितना सोच लो, आंख का, हार्ट का, किडनी का, वो सब डिपार्टमेंट लिख लो, अपनी मर्जी से बना सकते हो, जरूरी नहीं है कि वही सारे डिपार्टमेंट वहां पे याद रखने हैं, है ना। जैसे कि यहाँ पर इसके इसके डिपार्टमेंट दे रखे हैं, जरूरी नहीं तो हो सकता है तुम इसके दो यहाँ मिक्स करो तो इसके दो यहाँ मिक्स करो तो चल जाएगा एक बार को, ठीक है। लेकिन कोशिश करो एक एक दो दो लिखना, ज्यादा मत लिखना, कंफ्यूज। हाँ, जो याद रख सकता है वो पूरा लिखे। क्लियर है? चलो, तो कमेटी की बात हमने कर ली यहां पर। अब फंक्शन की बात कर लें कमेटी की, तो कमेटी के कहीं ना कहीं फंक्शंस जो ऑब्जेक्टिव से हमें बातें समझ में आ चुकी हैं, कमेटी के फंक्शंस क्या रहने वाले हैं। तो setting up moral, legal and ethical guideline for hospital policy. Hospital policy के लिए वो देखेगी कि मोरल, मोरली अच्छी हो, लीगल हो, गैरकानूनी कोई चीज ना हो रही हो, एथिकल, एथिकल हो ना, एथिक्स जो बिल्कुल आपके इंसानियत, जो मैं पढ़ाता आया हूं कि इंसानियत को देखते हुए, ठीक है ना, जो पॉलिसी हॉस्पिटल को उसमें वो सारी बातें हों। Advice medical administration and pharmacy department, ठीक है ना, जो मेडिकल डिपार्टमेंट है, एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है और फार्मेसी डिपार्टमेंट है ऑन ड्रग रिलेटेड इश्यूज, जितने भी ड्रग रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं उसको लेकर के एडवाइस करेगी। Developing drug policies and procedure, उसको लेकर के बनाएगी भी पॉलिसीज को। Evaluating and providing drug for formulary, जो हॉस्पिटल की फॉर्मुलरी होती है उसको इवैल्यूएट करेगी और उसमें कौन से ड्रग रखने हैं उसको बताएगी। And providing for its periodic revision, और कोशिश करेगी समय समय पर वो रिवाइज होते रहे periodic revision. Managing adverse drug reaction, full form लिख लो जिसको नहीं पता, एडवर्स ड्रग रिएक्शन है ना, जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन रिपोर्ट हो रही है उसको मैनेज करेगा।
मैनेजिंग मेडिकेशन एरर, जो मेडिकेशन एरर होते हैं, ठीक है, उनको मैनेज करना है। मेडिकेशन एरर पता है ना, सब पढ़ चुके हैं हम लोग जनरल फार्माकोलॉजी वगैरह में क्या होते हैं एरर वगैरह। Promoting overall health benefit to patient, कोशिश की जाएगी कि एक पेशेंट को ओवरऑल हेल्थ बेनिफिट मिले। कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पर ये सारे काम क्या है, फार्मासिस्ट के अंदर हम लोग पढ़ चुके हैं, फार्मासिस्ट के रोल के अंदर सारी बातें आती हैं। तो मैंने कहा ना ये बातें कहीं ना कहीं बेसिक हैं। तुम कहोगे अरे यार ये सब बातें तो हम फार्म उसके अंदर ही पढ़ते थे कि फार्मासिस्ट के रोल के अंदर ही पढ़ते थे, तो यस बिल्कुल वही चीज है, ठीक है। Now periodic education to medical and non medical staff, जो मेडिकल नॉन मेडिकल स्टाफ है उसको एजुकेट करेगी समय समय पर अबाउट करंट सिचुएशन, जो आज की करंट सिचुएशन चल रही है और इश्यूज चल रहे हैं। Regulating the drug inventory of the hospital pharmacy, जो ड्रग का इन्वेंट्री मैनेजमेंट है, कितना स्टॉक आना है, कितना जाएगा, कितना खप गया, वो सब मैनेज करने का लेकर के रेगुलेट, रेगुलेशन करती रहती है। Specifically controlling narcotic medication, control रखती है नारकोटिक है ना, नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक जो होते हैं, जो कि जिनसे नशा हो सकता है दवाइयों से। Control over the counter, over OTC medication, जो ओवर द काउंटर होता है, ऐसा ना हो कि ओटीसी वगैरह लोग आ रहे हैं, ले रहे हैं, एंटीबायोटिक वगैरह खा रहे हैं, उसको लेकर कंट्रोल रहता है। Deciding drug list of emergency operation theatre and other department, खासकर, अ, जो इमरजेंसी और ऑपरेशन थिएटर को लेकर के जो ड्रग्स होती हैं उनको क्या करती है, डिसाइड करती है कि कौन से ड्रग्स रहने चाहिए नहीं रहेंगे। Effective implementation of drug policy in hospital, ये देखेगी कि जो ड्रग पॉलिसी बन गई है वो हॉस्पिटल के अंदर प्रॉपरली लागू हो रही है कि नहीं हो रही है। Detect and prevent drug interaction, है ना, पेशेंट के साथ कोई इंटरेक्शन, ड्रग इंटरेक्शन हो रहा है तो उसको क्या करेगी, डिटेक्ट करेगी और जांचेगी। तो ये कमेटी के कार्य है एक तरह से, ये सारे फंक्शन है, ऑब्वियसली बात है कमेटी है ना तो वो काम को बांट देती है आगे जाकर के। तो वो जैसे जाहिर सी बात है यहाँ पर मैक्सिमम सारे काम क्या है एक तरह से देखा जाए ये सारे काम कौन, कौन करने वाला है, फार्मासिस्ट करने वाला है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं फार्मासिस्ट के रोल के अंदर ये सारी चीजें आ सकती हैं जो हम लोग पीछे पढ़ते आए हैं। मैंने कहा ना थोड़ा सा बेसिक है, थोड़ा समझोगे कि यार ये सारी बातें तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, फार्मासिस्ट के रोल वगैरह में बहुत बार पढ़ी हम लोगों ने, तो बस वही सारी चीजें हैं। और कहीं ना कहीं ये चैप्टर जैसे मैंने बताया कि सारी चीजें हमें पेशेंट को ध्यान को लेकर करनी है, तो बस वो सारे पॉइंट यहाँ लिख सकते हो, है ना, जरूरी नहीं है इनमें से कुछ अपनी तरफ से ऐड कर सकते हो, ठीक है। सारी बातें कहाँ देख रहे हैं हम लोग, ये सारी बातें कहीं ना कहीं पेशेंट के फायदे के लिए हो रही हैं। किसके फायदे के लिए? पेशेंट के फायदे के लिए। यहाँ बताओ कोई भी ऐसी चीज बता दो जिसमें पेशेंट का फायदा ना जुड़ा हो, या जितनी चीजें बनाई गई हैं उससे पेशेंट का फायदा है, पेशेंट को किसी तरह का नुकसान ना हो, पेशेंट ओरिएंटेड। क्लियर है बात, समझ में आई? हम पहले पढ़ चुके हैं, ओके ठीक, आगे आते हैं। Role of ptc and drug safety. अब देखो ड्रग सेफ्टी को लेकर के अगर स्पेशली ड्रग सेफ्टी की बात आ जाती है कई बार, ये तो हो गया उसका नॉर्मल फंक्शन, ठीक है ना। कई बार क्वेश्चन आ जाता है थेरेपेटिक कमेटी के फंक्शंस क्या हैं, ये तो हो गया जनरल फंक्शन, उसमें पॉलिसी वगैरह सब कुछ था। यहां अगर मैं बात करूं केवल ड्रग सेफ्टी को लेकर के क्या काम करेगी ये, कि ड्रग सेफली क्या हो, यूज हो, यूटिलाइजेशन ऑफ ड्रग सेफ हो। तो drug safety is one of the major responsibility of the hospital pharmacist. तो और मैंने कहा ना कमेटी के अंदर भी मेन कार्य करने वाले कौन है, फार्मासिस्ट है। तो सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, ये फार्मासिस्ट की होती है। The ptc can play an effective role in ensuring drug safety on continuous basis, है ना, by creating safety awareness in all department of the hospital. तो कह रहा है जो ptc है, फा-, फार्मेसी थेरेपेटिक कमेटी है, वो एक बहुत ही इफेक्टिव रोल प्ले कर सकती है और सुनिश्चित कर सकती है drug safety on continuous basis, कि लगातार ड्रग सेफ्टी बनी रहे, ठीक है, हॉस्पिटल के अंदर, by creating safety awareness, drug की सेफ्टी को लेकर अवेयर करते रहे, क्योंकि बीच बीच में क्या होता है, स्टाफ चेंज होता रहता है। In all departments of the hospital, hospital के सारे डिपार्टमेंट्स में। For drug safety in hospital ptc should consider the following points during its administration. उसको ये सारे पॉइंट कंसीडर करने हैं तो ऑटोमेटिक ड्रग सेफ्टी मेंटेन रहेगी। क्लियर है बातें। Employment of qualified person as a chief pharmacist, हमेशा ध्यान रखें हॉस्पिटल की जो क्वालिफाइड पर्सन है भाई, जिसको नॉलेज होगी उसको अगर रखोगे तो कभी भी वो क्या होगा, उसको मान लो गलती से कोई चीज उसे प्रिस्क्रिप्शन आ गया है और उसको समझ में, वही वही तो समझ पाएगा कि हाँ ये दवा और ये दवा गड़बड़ हो सकती है, वो जाकर डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है कि सर ये दवा ये दवा गड़बड़ कर सकती है, तो डॉक्टर उसको समझेगा। अब अगर क्वालिफाइड पर्सन ही नहीं है तो वो तो पढ़ा उसने दे देगा ऐसे खटाक से। बात समझ में आ रही है। Take care that the medicine are dispensed only by pharmacist. ptc ध्यान रखे कि जो मेडिकल डिस्पेंस की जाए वो सिर्फ और सिर्फ फार्मासिस्ट के द्वारा, क्योंकि उसी के पास नॉलेज है, है ना भाई। तुम अपने आप को दिखाने किसके पास जाते हो, डॉक्टर को जाते हो ना, कि ऐसे किसी को भी दिखा लेते हो जाकर के, डॉक्टर के पास नॉलेज है, ठीक है। तो इसी तरह फार्मासिस्ट के पास नॉलेज है तो फार्मासिस्ट ही डिस्पेंस करेगा। Proper adequate storage facilities are to be provided in pharmacy. Pharmacy में जो है प्रॉपर एडिक्वेट स्टोरेज फैसिलिटी होनी चाहिए कि सारी दवाइयां वहां पे जो इंपॉर्टेंट दवाइयां हैं वो आ सकें। Drugs classified under poisons are stored separately from the non poisonous drug. जो पॉइजनस ड्रग है उसको अलग स्टोर किया जाए, ये नहीं कि बीच में रख दिया हमने। पॉइजनस ड्रग का पूरा डिपार्टमेंट ही अलग रखा जाए, या मान लो पूरा कमरा है तो एक अलग सेपरेट रखा पॉइजन बड़ा बड़ा लिख दिया जाए, उसके अंदर सिर्फ पॉइजनस दवाइयां रहेंगी, बाकी दवाइयां सारी सेपरेट, मिक्सअप नहीं करनी है, ठीक है। तो ये सब क्या है, तरीके हैं कि ये सब पॉइंट को अपनाएँगे तो ड्रग सेफ्टी बनी रहेगी, है ना, मिसयूज नहीं हो पाएगा ड्रग का, या फिर यूँ कह लो कि गलती से भी गलत ड्रग नहीं आएगी। Talk and issue, talk and issues of narcotic and psychotic substances shall conform to legal requirement, ठीक है ना। ये कोशिश करेगी कि नार्कोटिक और साइकोटिक सब्सटेंस है वो लीगल रिक्वायरमेंट यानी कि डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग ही दी जा रही हो, अपने मन मुताबिक चीजें ना चल रही हो, खास करके नार्कोटिक और psychotic substances. Follow all good manufacturing practice effectively in manufacturing section. जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्शन होता है, हम लोग पहले जान चुके, पता, आप <laughs> इस बात को जानते हैं कि हॉस्पिटल फार्मेसी के अंदर छोटी-मोटी मैन्युफैक्चरिंग का काम भी चलता रहता है, है ना, लोशन वगैरह बनते रहते हैं, तो वो जीएमपी को फॉलो करेंगे। गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस जानते हो तुम लोग अब।
External preparation are kept separately and dispensed in special container, ठीक है। जो एक्सटर्नल प्रिपरेशन है, लोशन वगैरह जो हाथ पैरों पे लगाए जाते हैं ऊपर, ठीक है, उनको अलग से क्या किया जाएगा, सेपरेट, उनको अलग रखा जाएगा और डिस्पेंस किया जाएगा एक खास कंटेनर में, है ना। ऐसा ना करें which are distinctly different from the liquid oral like syrup and mixture. अब मान लो सपोज इमेजिन करो कि सिरप आता है, उसी में तुमने लोशन, अ, क्या कहते हैं, ऊपर लगाने वाला लोशन भी दे रहे हो, दोनों शीशियां एक जैसी लग रही हैं, तो गलती क्या हो सकती है, सिरप के धोखे में पिया जा सकता है। तो कोशिश ही किया जाएगी उसका कंटेनर भी अलग हो, लोशन जो ऊपरी लगाई जाती है बॉडी में उनके कंटेनर्स भी अलग होने चाहिए, सेपरेट होने चाहिए कि हमें दूर से दिख जा रहा है यार ये कंटेनर तो यार उसका होता है। जैसे जितने भी ट्यूब आते हैं, अब हमको पता है कोई चीज ट्यूब में है तो खाई नहीं जाएगी, है ना, कोई चीज ट्यूब में है तो हमको पता है वो चीज खाई नहीं जाएगी, लगाई जाएगी, तो उसका कंटेनर चेंज हो गया, ठीक है। एम्प्टी इन्फ्यूजन्स ग्लास बॉटल्स, है ना, जो ड्रिप वगैरह चढ़ जाती हैं या जो छोटी छोटी बॉटल्स आती हैं जिसके अंदर वो होते हैं ड्रिप लगने वाली दवाइयां होती हैं, should never be permitted for other use. उसके अंदर हमें कोई दूसरा यूज नहीं करना, जैसे कि कलेक्शन ऑफ यूरिन की, हाँ भाई ठीक है छोटी सीसी थी, मेट्रोजिल वगैरह की छोटी छोटी शीशियां आती हैं कि जाओ उसके अंदर यूरिन कलेक्ट करने के लिए दे दिया, ये सारे काम नहीं होने चाहिए। यूरिन या वॉमिट, ब्रिंगिंग कॉफी, या पता चला उसमें हाँ कोई नहीं मजे मजे में साफ करके कॉफी पी रहे हो आप, ठीक है। स्टोरिंग ऑफ एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन, ये सारे काम उसके अंदर नहीं होने हैं। जो एम्प्टी इन्फ्यूजन है उसे हमें डिस्ट्रॉय कर देना है। Expired drugs and deteriorated drugs are physically separated. जो एक्सपायर्ड ड्रग्स हैं और खराब हो गई दवाइयाँ उन्हें फिजिकली हाथ से चुन चुन करके अलग कर देना है। Conducting lecture seminar on modern method of dispensing to staff of the hospital, ठीक है, लेक्चर और सेमिनार कंडक्ट किए जाएं मॉडर्न मेथड, जो आज के टाइम पे नए मेथड आ गए हैं ड्रग सेफ्टी को लेकर के, है ना, ताकि स्टाफ उसको समझे और अप्लाई करे। तो देखा जाए तो कुछ बहुत ज़्यादा खास चीज़ें नहीं है, एक गौर से देखोगे तो हमें वो सारी चीज़ें अपनानी, कहीं ना कहीं इसके अंदर ही वही सारी चीज़ें आती हैं फार्मासिस्ट के रोल में, दवाइयों को लेकर के, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक फार्मासिस्ट हम कह सकते हैं कि एक फार्मासिस्ट क्या कर सकता है। या छोटी सी बात बोलूं, आप अपने दुकान पर क्या करोगे कि कोई भी गलती से गलत दवा ना चली जाए, जाहिर सी बात है एक्सपायरी दवा को छांटते रहोगे, जो पॉइजनस दवा है उसको अलग रखोगे, ठीक है ना। और जो क्या कहते हैं यहाँ पर स्टोरेज है ना, जो इंपॉर्टेंट दवाइयाँ हैं वो सारी रहें, कोई दवाइयाँ छूट ना जाए। तो ये तमाम बेसिक बेसिक चीजें हैं इसके अंदर। देखोगे अगर नार्कोटिक साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस उसको अलग डिपार्टमेंट रखोगे और डॉक्टर के पर्चे पर ही दोगे, ये तो रूल है। तो ये सब छोटी छोटी चीजें हैं, अगर थोड़ा सा दिमाग में लाके इसे पांच मिनट थोड़ा सा इमेजिन कर लोगे तो ये तो कहोगे ये तो हमें आता है, वही चीज रिपीट कर रहे हैं। तो ये वाला चैप्टर बहुत आसान है, ठीक है ना, बेसिक बेसिक चैप्टर है, पुरानी चीजें रिवाइज होंगी इसके अंदर। क्लियर है बातें यहां तक? चलें आगे।
आगे आते हैं hospital formulary. अब फॉर्मुलरी हमको पता है क्या होता है, हम लोग पढ़ चुके हैं नेशनल फॉर्मुलरी वगैरह तमाम बातें, ठीक है। hospital formulary को भी हम लोग कहीं ना कहीं डिस्कस पहले कर चुके हैं। अब यहाँ पे hospital formulary में हमको कुछ खास बातों का ध्यान रखना है कि हमारे कोर्स में क्या है, तो थोड़ा सा बेसिक लेते हैं कि hospital formulary होती क्या है। Formulary is a list of medicine, ये दवाइयों की एक लिस्ट होती है, ठीक है ना। जैसे कि डिक्शनरी होती है छोटी सी पॉकेट डिक्शनरी, उसी तरीके से दवाइयों की एक लिस्ट की छोटी सी किताब होती है। रख लिया, कभी कोई दवाई देखनी है कौन सी, उसका क्या रिएक्शन वगैरह, वो सब उसी किताब में दिख जाता है, बस यही है, ठीक है। Hospital formulary, list of medicine. Traditionally a formulary contained a collection of formula for the compounding and testing of medication. पुराने टाइम पे ट्रेडिशनली एक फॉर्मुलरी क्या होती है, उसके अंदर फॉर्मूले के कलेक्शंस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले, कौन कौन सी दवाइयां किस किस चीज को ठीक करती हैं, for the compounding and testing of medication, ठीक है ना। देने के लिए और टेस्ट करने के लिए दवाइयों का एक छोटी सी किताब पहले इस्तेमाल होती थी, अब इसका थोड़ी सी रूपरेखा बदल गई है। डेफिनेशन की बात करें, the hospital formulary is a continually revised. ये एक ऐसी फॉर्मुलरी कह लो या फॉर्मुलरी मतलब एक ऐसी बुक होती है जो लगातार रिवाइज होती रहती है, समय समय पर आउटडेटेड दवाइयां हटती रहती हैं, इंप्रूव्ड दवाइयां ऐड होती रहती हैं। एक कंपाइलेशन है, कंपाइलेशन मतलब जो चीजों को जोड़ जोड़ के बनाया गया है। ऑफ फार्मास्यूटिकल्स, किसका कंपाइलेशन है? फार्मास्यूटिकल। फार्मास्यूटिकल्स क्या होती है? वो सारी चीजें जो पेशेंट के केयर में इस्तेमाल होती हैं, which reflect the current clinical judgement of the medical staff, <clears throat> जिसके अंदर करंट क्लिनिकल जजमेंट है ना, कई सारे केसेस होते रहते हैं जिसमें है ना ऑल ओवर वर्ल्ड से कि हाँ ये दवाइयों का ऐसा इस्तेमाल किया तो इसका ये रिजल्ट आया। तो करंट क्लिनिकल जजमेंट जो आज के दौर का क्लिनिकल जजमेंट है उसके आधार पर ये कंपाइल रहती है, ठीक है ना। आगे आए, the hospital formulary system is a method. ये जो hospital formulary सिस्टम ये वो मेथड है वेयर बाय जिसके द्वारा the medical staff of hospital working through a pharmacy and a therapeutic committee evaluate, appraise and select from among numerous available medicinal agent. तो कह रहा है hospital formulary एक सिस्टम है जिसके द्वारा जो वहां का मेडिकल स्टाफ है, ठीक है, जो वहां का फार्मेसी, फार्मेसी है, वहां की जो थेरेपेटिक कमेटी है वो इवेल्युएट करती है, जांचती है, अप्रेस करेगी, है ना। अप्रेस मतलब चीजों को ऐड करना, अप्रेस करने का तरह से होता है तारीफ करना, ठीक है ना। तो जो अच्छी ड्रग्स हैं उसको अप्रेस करती है और सिलेक्ट करती है among the numerous available medicinal agent. तमाम ड्रग्स जो मौजूद हैं उनमें से सिलेक्ट करेगी, ठीक है, available medicinal agent and dosage form. और जो तमाम डोजेस फॉर्म है, बेस्ट डोजेस फॉर्म कौन सी सूट करती है पेशेंट को वो भी देखेगी। Form those that are considered most useful in patient care, और एक फॉर्म करेगी, उनको इकट्ठा कर लेती है और वो, वो दवाइयां होती हैं जो सबसे ज्यादा यूजफुल मानी जाती हैं इन पेशेंट केयर, एक जो पेशेंट वहां पे एडमिट है उसके लिए, ठीक है ना। तो hospital formulary एक मेथड है जहां पे मेडिकल स्टाफ, ठीक है, ठीक है, वर्किंग थ्रू फार्मेसी, जो फार्मेसी, फार्मासिस्ट है एक तरह का, जो थेरेपेटिक कमेटी है वो जांचती है, परखती है और जो सबसे बेस्ट दवाइयां होती हैं, ठीक है, एक हॉस्पिटल में जो यूज करनी चाहिए उनको उसके अंदर ऐड कर देती है। बात समझ में आ गई है? ठीक है, आगे आते हैं। अब एडवांटेज क्या होता है hospital formulary के, यहां तक बातें समझ में आई? ठीक है, जो बातें जो बच्चे हिंदी मीडियम से हैं वो इस जो बोलता हूं उसको पॉज करके वापस रिवाइज कर, आ, रिकैप करके लिख लिया करें। एडवांटेज क्या है इसके? It provide the practitioner with approved and efficacious medicine to treat disease. अब जो प्रैक्टिशनर है उनको पता है, अच्छा उसकी फॉर्मुलरी उसके पास रहती है, वो देखता है अच्छा इसके लिए ये है, यानी कि ऑलरेडी उस फॉर्मुलरी को तैयार किया गया है, तो उसके पास एक अप्रूव्ड और एफिकेशियस मेडिसिन की लिस्ट रहती है, वो उसको फायदा करती है पेशेंट को ट्रीट करने के लिए। Hospital formulary reduces the inventory cost. अब हमें बहुत ज्यादा दवाइयां नहीं लेनी है, ठीक है, इन्वेंट्री कॉस्ट, अब ऐसा नहीं कि ये भी ले लो ये भी ले लो, जो खास दवाइयां हमने सिलेक्ट कर ली केवल उनका ही स्टॉक रखना है, तो इन्वेस्ट, इन्वेस्ट, इन्वेंट्री कॉस्ट कम हो जाती है ड्रग की। It regulate the number of medicine by improving the procurement and inventory management. अब इसमें क्या है, नंबर ऑफ मेडिसिन को हम ज्यादा कर सकते हैं, यानी कि ये वाली दवा है, मान लो 100 दवाइयां नहीं है, हमने केवल 50 दवाइयां सिलेक्ट करी हैं, तो अब 100 दवाइयों के बजाय हम केवल 50 दवाइयां खरीदते हैं, तो हम लोग नंबर ऑफ दवाइयों की क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं। हमें 100 नहीं खरीदनी, केवल 50 खरीदनी है, ठीक है। It improve the quality assurance and easier dispensing. अब दवाइयां कम है तो डिस्पेंस करना आसान हो जाता है। It improve the irrational combination of drugs and it remove, sorry ये रिमूव करती है इरेशनल कॉम्बिनेशन, क्योंकि ऑलरेडी हमने क्या सिलेक्ट किया हुआ है, तो इरेशनल कॉम्बिनेशन हट जाते हैं, फायदा हो जाता है इस चीज का। And also improve adverse reaction management, और इससे क्या दवाइयां लिमिटेड है तो एडवर्स ड्रग मैनेजमेंट में भी हमको क्या मिलती है, हेल्प मिलती है। It give stress on medicine information and focused on patient education effort, ठीक है, ये स्ट्रेस होता है जिसका एडवांटेज क्या है, it gives stress on medicine information. अब यहां से क्या हम लोग मेनली कहां पर हमने फोकस किया, मेडिसिन जो है हमारे पास उसकी पूरी इंफॉर्मेशन निकाली हमने, तब ना उसको जाकर के सिलेक्ट किया है। तो ये स्ट्रेस देती है मेडिसिन इंफॉर्मेशन में और फोकस करती है पेशेंट एजुकेशन एफर्ट, कि पेशेंट को भी उसको लेकर के हम एजुकेट कर सकें। अब दवाइयां कम होंगी तो पेशेंट को ज़्यादा अच्छे से एजुकेट कर पाएंगे। बहुत भरमार के दवाइयां हैं तो पेशेंट भी कई बार कंफ्यूज होता है कि कभी ये दवाइयां चल रही है, कभी ये चल रही है, कभी ये चल रही है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, ये हो गया इसके एडवांटेज। डिसएडवांटेज की बात करें, the hospital formulary system deprives, छीन लेती है, the physicians of the right and prerogative to prescribing and obtaining, obtain the brand of his choice. मतलब hospital formulary क्या करती है, वो ये चीज छीन लेती है एक फिजिशियन से कि फिजिशियन जो है, फिजिशियन का हक छीन लेती है, उसका अधिकार छीन लेती है प्रिस्क्राइबिंग का, कि वो जो चीज उसके अंदर मेंशन है ना केवल वही प्रिस्क्राइब करना है, अलग से बाहर कुछ भी प्रिस्क्राइब नहीं कर सकता। या वो अपने मर्जी का कोई ब्रांड चाहता है कि वो ब्रांड ज्यादा अच्छा लगता है उसको, उसको लगता है कि वो ब्रांड ज्यादा इफेक्टिव है, वो उसको प्रिस्क्राइब नहीं कर सकता।
The system may sometimes permit the pharmacist to act as the sole जज। अब यहाँ पर कई बार क्या होता है, इसमें आप फार्मासिस्ट ही केवल जज करेगा कि which of the brand of drug to be purchase and dispense. अब सिलेक्ट कर लिया गया, अब फार्मासिस्ट के आगे पूरी हम तो इस ब्रांड को परचेस करेंगे। तो कई बार ऐसा होता है, यानी कि कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज मतलब क्या हो गया, <coughs> देखो दुनिया में हर एक चीज डिसएडवांटेज क्यों आता है, किसी सिस्टम के डिसएडवांटेज क्या होते हैं, जैसे इसका डिसएडवांटेज क्या हो गया कि फार्मासिस्ट अपनी मर्जी से उसने पता चला किसी कंपनी से घूस खा ली और वो उसी कंपनी की दवाइयां मंगवा रहा है, तो कहीं ना कहीं आ गया करप्शन। चीजें सारी दुनिया में जो बनाई जाती हैं अच्छे के लिए बनाई जाती है, लेकिन कुछ गलत मानसिकता की वजह से हमेशा उस सिस्टम का क्या होता है, दुरुपयोग हो जाता है। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, फार्मासिस्ट एक्ट एज सोल जज। अब यहाँ पे पूरी जिम्मेदारी किसके ऊपर है, फार्मासिस्ट के ऊपर है, वो नहीं मंगा रहा, उसकी मतलब सॉल्ट वही है, कंपनी दूसरी मंगवा लेगा वो, ठीक है ना। तो ये काम शुरुआत हो सकते हैं। तो ड्रग जो ब्रांड है of the drug to be purchase and dispense, जो ब्रांड वगैरह देना है वो फार्मासिस्ट को जज करना रहता है, तो वो अपनी मर्जी से मंगा सकता है। The system में अलाउ बाइंग इंफीरियर क्वालिटी। अब यहां पर क्या है भाई, यही ड्रग मंगानी है तो इंफीरियर क्वालिटी की ड्रग्स आई जा सकती है फायदे के लिए, ठीक है। And it may not, it may also not reduce the cost of drug dispense to patient और द थर्ड पार्टी पेयर। जो पार्टियां दे रही हैं दवाइयों का पैसा पेशेंट या थर्ड पार्टी जो दे रही है उसके ऊपर पैसे का लोड कई बार बढ़ जाता है, है ना। दवाई सस्ती है और जिसको प्रिंट हैवी हैवी लिखा है वो दवाइयां मंगा ली जाती हैं। तो कहीं ना कहीं ये सब बातें क्या आ गई, जब आप लोग एथिकली काम नहीं कर रहे हैं मतलब फार्मासिस्ट, तो ये इसका डिसएडवांटेज हो जाता है एक तरह से। बनाया तो अच्छे के लिए था लेकिन एक फायदे के चक्कर में इसका डिसएडवांटेज हो गया। क्लियर है? खैर आगे आते हैं preparation and procedure for hospital formulary, और ये अपने कोर्स में है, बाकायदा मेंशन हो रखा है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझना कि जब हम लोग एक hospital formulary को प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है ना, तो उसकी क्या प्रोसीजर है, कैसे प्रिपेयर करते हैं। तो देखो हॉस्पिटल यानी कि हम लोग hospital formulary एक किताब है, उसके अंदर क्या-क्या चीजें होनी चाहिए। तो यहां पे देखो सबसे पहले होता है इंट्रोडक्टरी इंफॉर्मेशन, वहां पर एक्नॉलेजमेंट रहेगा कि आखिर क्या है ये, ठीक है, लिस्ट ऑफ एब्रीविएशन रहेंगी। अगर वहां पे जैसे मान लो तुम इस्तेमाल कर रहे हो पीसीएम, ठीक है ना, तो वहां लिखा रहेगा कि भाई पीसीएम का मतलब पैरासिटामोल है, ठीक है। Intended uses of the formulary manual, ठीक है, <clears throat> किस तरीके से उसका इस्तेमाल किया जाना है फॉर्मुलरी मैनुअल का, वो चीज वहां पर मेंशन रहेगी कि उसको यूज कैसे किया जाएगा। बात समझ में आ गया, intended uses of the formulary manual, ठीक है। तो इंट्रोडक्टरी पार्ट में ये सारी चीजें रहती हैं, कहीं ना कहीं हम लोग जानते भी हैं फॉर्मुलरी जो होती है उनमें ये सब चीजें होती हैं, ठीक है। आगे आते हैं, now basic information of drug. अब क्या रहेगा, ड्रग की बेसिक इंफॉर्मेशन रहेगी उसके अंदर, जेनरिक नेम रहेगा, डोजेस फॉर्म रहेगा, स्ट्रेंथ रहेगी, फार्माकोलॉजिकल एक्शन रहेगा, प्रिकॉशन रहेगा, साइड इफेक्ट रहेगा, फ्रीक्वेंसी, इंस्ट्रक्शन, कब कब उसको कितने कितने देर में दिया जाना है, ड्रग इंटरेक्शन क्या हो सकता है वो रहेगा। ये सारी बातें किसी अगर ड्रग को हम ऐड कर रहे हैं तो उस ड्रग की ये सारी इंफॉर्मेशन रहेगी, ठीक है। Supplementary information on each drug, ठीक है। तो उसके अलावा क्या क्या रहेगा, Price regulatory category, storage guideline कैसे स्टोर किया जाएगा, प्राइस रहेगा, पेशेंट काउंसलिंग इंफॉर्मेशन, पेशेंट को कैसे काउंसिल करना है, और ब्रांड नेम, कई बार ब्रांड नेम भी मेंशन रहते हैं। अब प्रिस्क्राइबिंग एंड डिस्पेंसिंग गाइडलाइन, उस ड्रग को लेकर के कैसे प्रिस्क्राइब करना है, कैसे डिस्पेंस करना है, उसको लेकर गाइडलाइन रहती है, ठीक है। Principle of prescription writing, name and address of the patient, बताया जाता है कि आप जो प्रिंसिपल है प्रिस्क्रिप्शन राइटिंग को उसको फॉलो करेंगे, नेम और एड्रेस ऑफ पेशेंट मेंशन करेंगे। Prescribe drug should be written in formulary terminology, जो प्रिस्क्राइब ड्रग है वो फॉर्मुलरी की टर्मिनोलॉजी के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। ये सब बातें भी उसमें रहती हैं। Yes, strength of prescribe medication must be given in accepted metric system, है ना। जो एक्सेप्टेड मैट्रिक सिस्टम है उसी मैट्रिक सिस्टम हमने देखा है कई बार, जैसे कि क्या होता है मिलीग्राम में रहता है, या <coughs> इस तरह से दवाइयों का जो मैट्रिक सिस्टम जाता है मिलीग्राम ग्राम या आयु रहता है, ठीक है ना। तो जो यूनिट एक्सेप्टेड है उसी यूनिट में आप क्या करोगे, उसे प्रिस्क्राइब करोगे। Correct dispensing guideline prevention and reporting ADR, ठीक है ना। करेक्ट जो डिस्पेंसिंग गाइडलाइन है और prevention and reporting of ADR, जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन है उसको लेकर के क्या करोगे, गाइडलाइन फॉलो करोगे, रिपोर्ट करोगे और प्रिवेंट करने की कोशिश करोगे। यानी कि अगर कोई एडवर्स ड्रग रिएक्शन हो जाती है तो उसको क्या करना है, रिपोर्ट करना है। Now general drug use advice, general drug में यूज का क्या रहता है, use if IV additive prescribing in special situation. क्या रहा है कि जैसे कि कुछ खास बातें और लिख देते हैं उसके अंदर, general drug use advice, drug को जनरली यूज कर रहे हैं उसके लिए एडवाइस रहती है। तो जैसे लिखा हुआ है use if IV additive, IV के अंदर जो ऐड करते हैं चीजों को, प्रिस्क्राइबिंग इन स्पेशल सिचुएशन, अगर स्पेशल सिचुएशन में आईवी के अंदर कुछ एक्स्ट्रा चीजें ऐड करने को बोली गई है तो आप उसे ऐड कर सकते हो। पॉइजनिंग एंड एंटीडोट्स के बारे में उसके अंदर एडवाइस रहती है, ठीक है ना। General drug use advice, poisoning हो जाएगी ड्रग की तो क्या करना है, एंटीडोट उसका क्या रहेगा, वो सब बातें लिखी रहती हैं। अदर कंपोनेंट क्या रहते हैं, formula for various diagnostic stain and diagnostic aid, diagnose करने के लिए कौन कौन से फॉर्मूले रहेंगे <coughs> वो वहां पे मेंशन रहते हैं। Table of common lab value, lab value मतलब लैब में किसी चीज की कितनी वैल्यू है, कितने मिलीग्राम, ठीक है, कितने ग्राम, वो सारी चीजें वहां मेंशन रहती हैं। पोसोलॉजिकल टैबलेट यानी कि उसका डोज, कितनी डोज दी जाएगी वो वहां पे मेंशन रहेगा। Index of the drug included in the formulary, index mention रहेगा। मैट्रिक यूनिट कौन सी यूज की जा रही है वो मेंशन रहेंगी। Indexes by generic name, brand name, therapeutic uses, therapeutic category. जो इंडेक्स तैयार किए जाएंगे वो जेनरिक नेम के अकॉर्डिंग, किसी को जेनरिक नेम से ढूंढना है तो ढूंढ सकता है, ब्रांड नेम से ढूंढना है ढूंढ सकता है, थेरेपेटिक कैटेगरी के हिसाब से ढूंढना है तो अंदर जाकर के इंडेक्स तैयार किया कर देते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो किताब का यूज, मतलब उसके अंदर की चीजों को ढूंढ सकता है ड्रग को। द फॉर्मेट, फॉर्मेट मतलब कैसी रहेगी किताब। Pharmacist pharmacist decide the format before commencing work, pharmacist decide करता है कि फॉर्मेट कैसा रहेगा, ठीक है।
Work on printing and publishing in the hospital, ठीक है। उस फॉर्मुलरी को प्रिंट कराने से पहले फार्मासिस्ट डिसाइड करते हैं फॉर्मेट कैसा, फॉर्मेट कैसा रहेगा उस किताब का। He or she has to collect formularies of some leading hospital as well as their format. वो कलेक्ट कर सकता है, जो बड़े हॉस्पिटल, बहुत लीडिंग हॉस्पिटल है, उनकी फॉर्मुलरी कलेक्ट करके देख सकता है कि वहां पे कैसे कैसे प्रिंट किया गया है, उससे एक आइडिया ले सकता है। Copies of finally published formulary may be sent to the bodies like Directorate General of Health Service, Government of India, PCI. जो उसने फॉर्मुलरी बनाई है वो उसको सेंड कर सकता है चेक करने के लिए, भाई देखो हमने फॉर्मुलरी सही बना ली है, क्योंकि उस फॉर्मुलरी का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, उसी फॉर्मुलरी के अकॉर्डिंग पेशेंट्स को दवाइयां दी जानी है। साइज की बात करें अगर हम लोग उस किताब का, तो मैंने बताया ना पहले पॉकेट डिक्शनरी आती है तो पॉकेट साइज रहता है। It is sufficiently small in size so that it could be easily carried by clinicians, nurses etcetera. छोटा इतना होना चाहिए कि इजीली पॉकेट के अंदर आ जाए और हर जगह कैरी कर सके। In the pocket of their uniform और लैब कोट्स, है ना, हर समय साथ रहनी चाहिए जरूरत पड़ने पर। The hospital may determine their own size of the formulary, और हॉस्पिटल अपने खुद की साइज को डिटरमाइन भी कर सकता है कि नहीं भैया हमें ये साइज रखना है, ये भी हो सकता है, ठीक है। Now types of format, format का टाइप क्या रहता है, लूज लीफ और बाउंड, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि भाई ऐसे किताब होती है ना, जैसे कि डायरी होती है अपनी, तुम लोगों ने देखी होंगी, इस टाइप से, इस टाइप से ना पेज रहते हैं, ठीक है, ऐसे पेज पलटते जाओ, ये लूज लीफ हो गया। बाउंड हो सकती है, बाउंड मतलब पूरी बाइंडिंग इसकी रहती है, ठीक है। प्रिंटेड और मीमियोग्राफ हो सकती है, प्रिंटेड मतलब प्रॉपर प्रिंट कराते हैं, मीमियोग्राफ एक पुराना फोटोकॉपी करने का तरीका है एक तरह से, ठीक है। इंडेक्सिंग एंड असाइनिंग कैटेगरी, तो ये दो ध्यान रखिए यहाँ पर, लूज लीफ और बाउंड और प्रिंटेड और मीमियोग्राफ। तो फॉर्मेट क्या है, टाइप ऑफ फॉर्मेट, जनरली आजकल प्रिंटेड फॉर्म में रहता है, ठीक है, जनरली क्या रहता है, प्रिंटेड फॉर्म में रहता है, लूज लीफ और बाउंड ये डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये क्या है, जो हम लोग फॉर्मुलरी तैयार कर रहे हैं, तो ये सारी बातें उसके अंदर प्रिपरेशन जब करते हैं तो ये सारी बातें हमें प्रिपेयर करने के लिए, है ना, हमारे पास टॉपिक क्या था कि जो हमें प्रिपेयर करना है, प्रिपरेशन, जब हम फॉर्मुलरी प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये सारी बातें, ये प्रोसीजर्स हमको फॉलो करने पड़ते हैं, उसके अंदर कंटेंट को क्या क्या रहेगा, कैसे रहेगा, ये आठ नौ बातें हमको देखनी पड़ती हैं। क्लियर है, ठीक है। ये होगी बातें प्रिपरेशन की। अब आता है guiding principles for hospital formulary, क्या मतलब है इसका, तो ये भी अपने कोर्स में है, ठीक है। Guiding principle for use of hospital formulary या guiding principle for hospital formulary की। hospital formulary हमने सोच तो लिया कि हाँ बनानी है, तो उसको बनाने के लिए कौन-कौन से प्रिंसिपल फॉलो करने पड़ेंगे। एक हो गया कि बुक के अंदर क्या होना चाहिए, ऊपर वाला जो पार्ट था वो उस फॉर्मुलरी के अंदर क्या-क्या होगा। ये होगा कि फॉर्मुलरी बनाएंगे तो कौन-कौन से लोग और किस प्रोसेस से आकर के फाइनली फॉर्मुलरी तक पहुंचेंगे। फिर जिनको टास्क दे दिया जाता है फिर वो ये ऊपर वाला का-, किताब बनाने का काम करते हैं। तो आप समझते हैं कि आखिरकार उसको बनाने से पहले क्या-क्या प्रोसेस और होती है। भाई ऐसे थोड़ी ना, मान लो हमको कोई किताब छापनी है तो पहले टीम बनाई जाएगी, कुछ लोगों को काम दिया जाएगा, तुम ये करो तुम वो करो, है ना। तो ये वही है गाइडिंग प्रिंसिपल्स। किताब जो बनाएंगे वो तो एक अलग बात है, उसके अलावा कौन कौन से <coughs> लोग क्या क्या काम होते हैं और किस तरह से शुरुआत होती है इसकी एक तरह से। तो आओ देखते हैं इसको हम लोग। तो क्या कह रहा है, the medical staff of the hospital shall appoint P and T committee. सबसे पहले अगर फॉर्मुलरी बनानी है तो पी है ना, जो ये pharmacy and therapeutic committee appoint की जाएगी एंड आउटलाइन इट्स स्कोप, और उसका स्कोप बताया जाएगा कि क्यों आपको बनाया गया है, आपको फॉर्मुलरी बनानी है, पर्पस क्या है, ऑर्गेनाइजेशन क्या है और फंक्शन क्या है, वो सारी चीजें उसको बता दी जाती हैं। ठीक है, the formulary system will be sponsored by medical staff. जो फॉर्मुलरी का सिस्टम है उसको मेडिकल स्टाफ क्या करेगा, स्पॉन्सर्ड करेगा। The medical staff shall adopt the written policies and procedure of the formulary system. जो रिटर्न पॉलिसी उसे दी गई है उसी को अडॉप्ट करते हुए वो आगे फॉर्मुलरी की तैयारी करेगा। Drug should be included in formulary by their non proprietary name. अब देखो क्या कहा गया है कि अगर आपको ड्रग को ऐड करना है तो non proprietary name, brand name आप ऐड नहीं कर सकते। ठीक है, मैंने क्या कहा, किताब की बात तो अलग रह गई, उसके बाद ये वो काम है किताब बनाने से लेकर के जो पहले काम कर रहे हैं, तो पॉलिसी बना दी गई है क्या क्या करना है आपको। तो ड्रग के अंदर नॉन प्रॉपर्टी नेम नहीं होंगे and should be prescribed by the same. ठीक है, और जब प्रिस्क्राइब किया जाएगा तो उसको उसी नॉन प्रोप्राइटरी नेम से ही प्रिस्क्राइब करना है। When there is no formulary then the pharmacist has to follow physician's prescription. अगर कोई फॉर्मुलरी नहीं है हॉस्पिटल के अंदर तो जो फिजिशियन ने प्रिस्क्रिप्शन दे दिया है फार्मासिस्ट उसको फॉलो करता है। ठीक है, ये कहीं ना कहीं जनरल बातें हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। They can consult the physician when the prescribed brand is not available. अगर प्रिस्क्राइब्ड ब्रांड अवेलेबल नहीं है तो वो क्या कर सकता है, फिजिशियन को जाकर के कंसल्ट करेगा कि भाई ये ब्रांड तो है नहीं, अब बताओ क्या करें। The management of hospital shall inform all the medical and nursing staff about the existence of formulary system and procedure of operation. कि भाई फॉर्मुलरी सिस्टम आ रहा है और उसका ये ये प्रोसीजर है, ये सबको बताएगा। ठीक है ना। Provision shall be made और the use of drug not included in the formulary by the medical staff. ये प्रोविजन बनाया जाएगा या यूँ कह लो the use of drug not included in the formulary by, formulary के अंदर ड्रग का यूज मेडिकल स्टाफ के द्वारा नहीं लिखा जाएगा। ठीक है, ये एक प्रावधान तैयार किया जाएगा। तो ये सब क्या है, एक तरह से मैंने क्या कहा, <coughs> सॉरी, जब बुक हम लोग नेशनल फॉर्मुलरी की प्रिपरेशन करते हैं उससे पहले की तैयारी है कि कौन-कौन करेगा, कैसे कैसे करेगा, क्या-क्या होगा, क्या-क्या नहीं होगा। The pharmacist shall be responsible for specification as to the qua-, uh, quality, quantity and source of supply of all drugs used in the diagnosis and treatment of patient. कह रहा है फार्मासिस्ट ही रिस्पॉन्सिबल होगा, तो इसीलिए यहाँ पर मेन काम फॉर्मुलरी में फार्मासिस्ट का आ जाता है जब बनने की बारी आती है। हर एक चीज के लिए स्पेसिफिकेशन, क्वालिटी के लिए, क्वांटिटी के लिए, source of supply of all drug जो डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट ऑफ पेशेंट में इस्तेमाल हो रही है, उन सब चीजों के लिए फार्मासिस्ट रिस्पॉन्सिबल रहेगा, उन सब दवाइयों के लिए। Limiting the number of drugs available from pharmacy can produce proper patient care, ठीक है ना, एंड फाइनेंशियल बेनिफिट। अब क्या कह रहा है, limiting the number of drugs, अगर ड्रग्स जितनी कम रहेंगी, मैंने कहा ना अब 100-500 ड्रग्स की बजाय हम सिलेक्टेड 100 पचास ड्रग का रखेंगे हिसाब किताब जो कि मैक्सिमम बीमारियां ठीक कर देती हैं। उससे क्या हो जाएगा, limiting the number of drugs available from pharmacy can produce proper patient care. यहां से हमको पेशेंट केयर प्रॉपर मिल पाएगी एंड फाइनेंशियल बेनिफिट रहेगा। This benefit can be greatly increase by using generic equivalent. और ये बेनिफिट और ज्यादा हम लोग पेशेंट का बढ़ा सकते हैं अगर हम लोग क्या करें, जेनरिक दवाइयों का इस्तेमाल करेंगे तो पेशेंट की क्या होगा, पेशेंट के लिए और भी ज्यादा बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है ना। तो गाइडिंग प्रिंसिपल्स क्या है, कुछ नहीं है। फॉर्मुलरी ऊपर तरीका था कि फॉर्मुलरी में क्या-क्या होना चाहिए और फॉर्मुलरी तैयार करने से पहले क्या-क्या तैयारियां की जाती हैं, ये है गाइडिंग प्रिंसिपल्स, ठीक है ना। बात समझ में आई। एक हो गया कि खाना बना रहे हैं और एक खाना बनाने से पहले क्या-क्या तैयारी की जाएंगी, मार्केट जाएंगे, सब्जी लेके आएंगे, ठीक है, फिर सारा मेटल तैयार करते हैं, फिर खाना बनाते हैं। तो खाना बनाना ऊपर वाला काम हो गया, उससे पहले की तैयारियां ये गाइडलाइन हो गई हैं। क्लियर है, कंफ्यूज नहीं करना। गाइडिंग प्रिंसिपल क्वेश्चन अलग आएगा और प्रिपरेशन वाला क्वेश्चन अलग आएगा, ध्यान रखना दोनों का। ओके, तो ये वाला पार्ट हमारे पास खत्म हो जाता है। अब इसमें एक और टॉपिक आता है हल्का सा, नीड, क्यों जरूरत है hospital formulary की। तो देखो कुछ बहुत ज्यादा नहीं है इसमें। The increasing number of new drugs manufactured and marketed by the companies, नई नई दवाइयां आती जा रही हैं, ठीक है, नई नई तरह की दवाइयां मार्केट में आ रही हैं, कंपनीज बना रही हैं, तो कहीं ना कहीं हमें वो नई दवाइयों की नॉलेज होनी चाहिए। तो फॉर्मुलरी रहेगी तो बढ़िया रहेगा, दवाइयां अपडेट होती रहती हैं उसके अंदर। इंक्रीजिंग इन्फ्लुएंस ऑफ एड, अब एड का आजकल इतना ज्यादा एड आ रहा है, ठीक है, on drugs which include both scientific and unscientific, ethical and unethical. आजकल जो एड्स आ रहे हैं ना उसके अंदर साइंटिफिक, अनसाइंटिफिक, एथिकल, अनएथिकल, मतलब ऐड कर दिया किसी बड़े से कलाकार ने या कुछ भी, तो आदमी फिर उसे आंख बंद करके खरीद रहा है। तो कहीं ना कहीं इसीलिए फॉर्मुलरी रहेगी तो उसमें क्या रहता है, उसमें सारी चीजें साइंटिफिकली ऐड की जाती हैं, तो उसमें से हम लोग क्या करेंगे, उन चीजों से बच पाएंगे जो दवाइयां सिर्फ ऐड की वजह से बिक रही हैं, एक्चुअल में उनका कोई भी खास इस्तेमाल या फायदा नहीं है, ठीक है। Increasing complexity of untoward effect of modern potent drug. Untoward मतलब जो हम लोग नहीं चाहते हैं, अनटुवर्ड या साइड इफेक्ट कह लो। आजकल की दवाइयां हैं ना, क्योंकि धीरे धीरे क्या हो रहा है, रेजिस्टेंस बढ़ रहा है माइक्रोब्स का, तो पोटेंट मतलब दवाइयों की क्षमता बढ़ाई जा रही है और उसके साइड इफेक्ट भी बढ़ रहे हैं, तो उससे भी हम लोग बच पाएंगे अगर फॉर्मुलरी रहेगी हमारे पास तो। Newer sales promotion strategies of pharmaceutical industry. अब क्या है कि जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है ना, वो नए नए तरीके अपना रही है कि आप हमारी दवाइयाँ बेच दो, हम ये दे देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो फॉर्मुलरी रहेगी तो उतनी दवाइयाँ इस्तेमाल होंगी, उससे ज़्यादा इस्तेमाल हो नहीं सकती हैं, तो उससे बचेंगे। मतलब कोई भी फिजिशियन या डॉक्टर अपने फायदे के लिए किसी खास ब्रांड को प्रमोट नहीं कर पाएगा। The public interest in getting possible health care at the lowest possible cost. अब यहाँ पर ज़्यादातर कोशिश की जाती है जेनरिक दवाइयों का इस्तेमाल करना, जिससे कि लोएस्ट कॉस्ट पे क्या हो सके, पब्लिक हेल्थ या पब्लिक हेल्थ की केयर हो सके। बात समझ में आ रही है? तो बहुत कॉमन सा है, एक बार दिमाग में रखोगे तो चीज़ें अपने आप दिमाग में सेट हो जाएंगी। क्लियर है बातें?
Now third point is infection control committee. अब देखो infection control committee में जो अपना सिलेबस है ना, उसमें स्पेशली एक चीज मेंशन है, anti microbial resistance. Anti microbial resistance यानी कि जो एंटी माइक्रोब्स का रेजिस्टेंस है उसके प्रिवेंशन में किस तरह से माइक्रोब्स जो रेजिस्ट होते चले जा रहे हैं दवाइयों को लेकर के, उसके प्रिवेंशन में एक फार्मासिस्ट का क्या रोल है, वो चीज इसके सिलेबस में मेंशन है। लेकिन तब भी हम लोग क्या है, infection control committee की कुछ जनरल बातें पढ़ेंगे। यहाँ पर मेन चीज हमें क्या करना, करना है, यहाँ पे जो याद करनी है बताऊंगा अभी आगे आएगा, फार्मासिस्ट का role in anti microbial resistance. चलो तो infection control committee, infection के बारे में जनरल बात बताऊं मैं। हॉस्पिटल एक ऐसी जगह होती है जहां पे तरह तरह के पेशेंट आते हैं, ठीक है। तो वहां पे जब पेशेंट आते हैं हर किसी को अलग तरह की बीमारियां होती हैं। तो वहां पे कई बार क्या होता है, एक पेशेंट गया और उसको वो बीमारी नहीं थी, वहां एडमिट होने के बाद उसको बीमारी लग गई, इंफेक्शन हुआ हॉस्पिटल की वजह से, ठीक है। एक पेशेंट वहां गया, ठीक ठाक होकर डिस्चार्ज हो गया। अब डिस्चार्ज होने के बाद तीन चार महीने बाद उसको एक बीमारी लगी क्योंकि वो हॉस्पिटल में एडमिट था उसकी वजह से। तो हॉस्पिटल की वजह से कई बार क्या होता है, इंफेक्शन फैलता है, क्योंकि हॉस्पिटल क्या है, एक पूरा घर है माइक्रोब्स का, ठीक है ना। तो उसको प्रिवेंट करना है और उसी चीज के लिए ये कमेटी बनाई गई है कि बाहर से जो लोग आ रहे हैं, हेल्दी लोग, वो बीमार ना पड़ जाएं। जो पेशेंट एडमिट है किसी और बीमारी से, उसको कोई और बीमारी ना लग जाए, या पेशेंट जो डिस्चार्ज होकर के जा रहा है, ठीक है, वो कल को कोई ऐसी बीमारी लेके ना बैठ जाए जो हॉस्पिटल में किसी और को थी। और समझते हैं, the infection control committee is an integral component of the patient safety, patient safety यानी कि एक इंटीग्रल कंपोनेंट है, एक खास पार्ट है पेशेंट की सेफ्टी का, ठीक है, पेशेंट सेफ्टी प्रोग्राम का, of the health care facility and is responsible for establishing and maintaining infection prevention and control. और ये जिम्मेदार होता है कि एस्टेब्लिश करे और मेंटेन करे infection, infection prevention and control. जो हॉस्पिटल के अंदर इंफेक्शन होता है उसको प्रिवेंट करे, कंट्रोल करे, मॉनिटर करे, सर्विलेंस करे, ठीक है, और रिपोर्ट करे, रिसर्च करे और एजुकेट करे, ठीक है। तो ये सारे काम है इसके इंफेक्शन को लेकर के, जो किसके, infection control committee ICC. This committee should include wide representation from all relevant disciplines in department in the facility. इसके अंदर सभी लोग होते हैं, लगभग डिपार्टमेंट जब बड़ा सा हॉस्पिटल है उसके हर एक डिपार्टमेंट से लोग इसके अंदर ऐड होते हैं इस कमेटी के अंदर। Infection is injurious contamination. Infection क्या होता है? Injurious harmful contamination of body और पार्ट ऑफ द बॉडी, ठीक है, किसी हमारी बॉडी या बॉडी का कोई पार्ट में इंफेक्शन होना, किसके द्वारा? Bacteria, virus, fungi, protozoa, rickettsia और बाय टॉक्सिन या टॉक्सिन that they produce, जो ये प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है।
तो क्या बोल रहा है, कंटेमिनेशन ऑफ बॉडी पार्ट, है ना, इंजूरियस कंटेमिनेशन ऑफ बॉडी और पार्ट ऑफ बॉडी। हमारी कोई बॉडी के अंदर कंटेमिनेशन हो जाए बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई, प्रोटोजोआ के द्वारा या उसके टॉक्सिक के द्वारा। Once the infectious agent enter the host it begin to proliferate. एक बार इंफेक्शियस एजेंट घुस जाता है फिर वो प्रोलाइफरेट करता है, अपनी पैदावार को बढ़ाता है and react with defence mechanism, और हमारे डिफेंस सिस्टम से भी लड़ना भिड़ना चालू करता है of the body producing infection symptom. फिर हमको इन्फेक्शन सिम्टम्स दिखने लगते हैं कि अच्छा यार बुखार आ रहा है, ये हो रहा है, ठीक है। एंड साइंस क्या है उसके, पेन, स्वेलिंग, रेडनेस, ठीक है, functional disorder, rise in temperature, ये सारे हमको सिम्टम्स दिखने लगते हैं। तो इन्फेक्शन कहीं ना कहीं हमने समझ लिया इन्फेक्शन क्या होता है। ऑब्जेक्टिव क्या है इस कमेटी के? The objective of infection control committee is to understand the basic infection control concept, कि किस तरीके से हम लोग इन्फेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। कॉज ऑफ नॉस्कोमियल इन्फेक्शन, ठीक है, नॉस्कोमियल इन्फेक्शन क्या होता है अपना, जो क्या कहते हैं अपना हॉस्पिटल में आने के बाद जो इन्फेक्शन हो जाते हैं उसको हम नॉस्कोमियल इन्फेक्शन कहते हैं। Component of the infection control programme, ठीक है, इन्फेक्शन कंट्रोल प्रोग्राम के क्या-क्या कंपोनेंट होने चाहिए। How an infection control committee can decrease the incidence of anti microbial resistance, ये वाला पार्ट हमारा मेन है। इसका एक खास ऑब्जेक्टिव क्या है, एक infection control committee किस तरीके से डिक्रीज कर सकती है incidence of anti microbial resistance, क्योंकि जब इन्फेक्शन हुआ है तो लोग क्या करते हैं, खुद से दवाइयां खाना शुरू कर देते हैं, एंटीबायोटिक्स, और फिर क्या होता है कई बार वो ठीक नहीं होते हैं तो वो दवाइयों के लिए क्या हो जाते हैं, माइक्रोब्स रेजिस्टेंस हो जाते हैं, अब उन दवाइयों का उसके ऊपर असर खत्म हो जाता है। तो ये हमारा मेन पार्ट है। कंपोजिशन की बात करें तो वही पहले की तरह है, चेयरपर्सन रहेगा हॉस्पिटल का director, the chief infection control team रहता है माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट से, a chief of all clinical department है ना, देन चीफ नर्स, एक चीफ नर्स होती है, head of the maintenance and cleaning department होता है इसके अंदर, director of the central sterile supply department होता है, ठीक है। ये सारे मेन लोग मिलकर के कमेटी बनती है, ठीक है। चेयरपर्सन हॉस्पिटल का डायरेक्टर होता है, तो chief infection control team microbiology department का जो चीफ होता है, ठीक है, क्लिनिकल डिपार्टमेंट का चीफ होगा, नर्सेस में जो चीफ होते हैं उनको लिया जाता है, ठीक है, मेंटेनेंस एंड क्लीनिंग डिपार्टमेंट का जो हेड होता है उसको लिया जाता है, ठीक है, सेंट्रल स्टेराइल, स्टेराइल सप्लाई डिपार्टमेंट का जो डायरेक्टर है उसको लिया जाता है। क्लियर है। फंक्शन बड़ा सिंपल है, education and orientation programme for professional staff, जो प्रोफेशनल स्टाफ है उसको एजुकेट करना, ठीक है। Management of visitors in isolation circumstances, कोशिश ये करना कि जो विजिटर्स आ रहे हैं रोज के तौर पे दिखाने के लिए वो आइसोलेट रहे बाकी हॉस्पिटल से, जिससे कि उनको इन्फेक्शन ना हो। Establishment and supervision of infection control team, ठीक है, स्टैब्लिश करते हैं और सुपरवाइज करते हैं, जो इन्फेक्शन कंट्रोल टीम होता है उसको बनाना और उसको सुपरवाइज करना। To maintain standards for hospital, domestic cleaning and food services and hygienic condition, ठीक है ना, हॉस्पिटल के अंदर एक तरह से हाइजीनिक कंडीशन क्रिएट करना है जिससे कि क्या हो सके डोमेस्टिक क्लीनिंग, जो क्लीन साफ सफाई वगैरह पूरा उसको क्या करना, मेंटेन करना। क्लियर है। तो ये बड़ी जनरल सी बातें थी। तो मेन इसके अंदर हमारे पास है वो ये वाला पार्ट आएगा। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कर लें, ensure to avoid, ensure to advise on infection prevention, ठीक है, सुनिश्चित करेंगे कि इन्फेक्शन प्रिवेंशन ना हो। Formulating an infection prevention and control programme with health professional, ठीक है, इन्फेक्शन प्रिवेंशन कंट्रोल प्रोग्राम को बनाना हेल्थ प्रोफेशनल के साथ। Distribute the policies to relevant areas, initiate their implementary by support, advice and education. Distribute करेगी जो पॉलिसी बनाई है <coughs> रिलेवेंट एरिया में डिस्ट्रीब्यूट कर देगी और इंप्लीमेंट करेगी और सपोर्ट करेगी, एडवाइस करेगी, एजुकेट करेगी उन लोगों को जो लोग इसको अप्लाई करेंगे। Participate in the planning and upgrading of the hospital facilities, ठीक है, पार्टिसिपेट करेंगे प्लानिंग और अपग्रेडिंग ऑफ द हॉस्पिटल, जो हॉस्पिटल की फैसिलिटीज हैं उनको प्लान करना और उनको अपग्रेड करना, यानी कि जो पुराना है उसको हटा करके नया कर देना, ठीक है। तो ये इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, मैं फिर बता रहा हूं, ICC infection control committee के अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो ये क्वेश्चन आएगा, वो ये आएगा, role of pharmacist in preventing antimicrobial resistance, AMR। तो बड़ा बेसिक सी बातें हैं इसके अंदर, कैसे कैसे हो सकता है भाई। देखो सीधी सी बात है, जब हम लोग एंटीबायोटिक्स खाते हैं और वो हम खुद से ले रहे हैं, कोई तरीका नहीं है, सुबह खा ली फिर एक कल खा ली, दो दिन बाद खा ली, इस तरह से हम लोग खाते हैं ठीक होने के लिए। कई बार ठीक भी हो जाते हैं लेकिन बैड इफेक्ट आता है उसका कई बार, या कई बार ठीक नहीं हो रहे हैं, तो वो दवाई धीरे पूरी तरीके से बैक्टीरिया को किल नहीं कर पा रही है, तो बैक्टीरिया उस दवाई से क्या होता है, रेजिस्ट कर लेता है अपने आप को कि अब अगर दोबारा खाओगे दवाई तो असर ही नहीं करेगी, ठीक है। तो क्या कह रहा है, किस तरह से फार्मासिस्ट हेल्प करता है, they prevent and control the infection in hospital and thus decreasing use of antibiotic. Pharmacist कहीं ना कहीं, क्योंकि infection control committee है, वो कोशिश करते हैं कि इन्फेक्शन ना फैले हॉस्पिटल के अंदर। जब इन्फेक्शन ही नहीं होगा तो एंटीबायोटिक का यूज कम होगा, तो रेजिस्टेंस नहीं आएगा। They must ensure immunization to decrease the use of antibiotic. कोशिश करेंगे कि सब लोग इम्यूनाइज रहें, जब इम्यूनाइजेशन पहले से रहेगा तो इन्फेक्शन नहीं होगा, इन्फेक्शन नहीं होगा तो एंटीबायोटिक नहीं खाई जाएँगी, जब एंटीबायोटिक नहीं खाई जाएगी तो रेजिस्टेंस वाली कोई बात ही नहीं आएगी। They can guide hospitals on the selection and application of suitable antibiotic. वो गाइड करेंगे हॉस्पिटलों की सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक कौन सी है, ठीक है ना। ऐसा ना हो कि भाई ताकतवर बैक्टीरिया है, हम लो लेवल की एंटीबायोटिक खा रहे हैं, पता चला उसका फर्क भी नहीं पड़ा और उसने उससे अपने आप को रेजिस्ट भी कर लिया, ठीक है। और जो सही एंटीबायोटिक खानी चाहिए जिससे एक ही बार मर जाता वो नहीं खाई। तो क्या कर रहे हैं, गाइड कर रहे हैं selection and application of suitable antibiotic, सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक कौन सी है जिससे कि एक ही बार में बैक्टीरिया मर जाए। They can create awareness on the inappropriate use of antibiotic. वो अवेयरनेस क्रिएट करेंगे लोगों में कि भैया इनअप्रोप्रिएट तरीके से मत खाओ, मत लो, ठीक है, ऐसी ऐसी दिक्कतें आ जाएँगी, कल को तुम्हारा नुकसान होगा, छोटी मोटी दवाइयां तुम्हारे ऊपर असर नहीं करेंगी, तुम्हारा खर्चा ही बढ़ेगा।
Pharmacist provide a successful medication therapy management. Pharmacist देखेगा कि जो जब थेरेपी चलती है, कोई ठीक, एक तरह से किसी को दवाइयाँ ट्रीटमेंट चलता है, तो वो सबसे मतलब सक्सेसफुल रहे, एक ही बार में ठीक हो जाए, ठीक है ना। वो जो थेरेपी चलेगी पंद्रह बीस दिनों की चल रही है, तो वो दवाइयों कुछ इस तरह से लेता रहे पेशेंट कि वो प्रॉपर ठीक हो जाए, ठीक है। ऐसा ना हो कि वो पंद्रह दिन खाई ठीक नहीं हो, फिर दवाइयाँ बदलनी पड़ रही हैं। जब बदलने वाली कंडीशन आती है तो उसमें रेजिस्टेंस वाली कंडीशन बढ़ जाती है। Together with physician they ensure, physician के साथ मिल करके वो सुनिश्चित करेंगे the best and responsible use of antibiotic, कि जो पेशेंट को सबसे बेस्ट दवाइयां मिले, है ना। फिजिशियन कई बार लिख देते हैं दवाइयां और कुछ नॉलेज फार्मासिस्ट के पास होती है, तो वो अपने नॉलेज कई बार ऐड करता है, बताता है डॉक्टर को कि हाँ सर ऐसा ऐसा करके है भाई, तो वो देखता है, समझता है, फिर उस तरीके से कंसल्ट करते हैं वो लोग और बेस्ट मेडिसिन प्रोवाइड करवाते हैं किसको, पेशेंट को। They can organise review program for effectiveness of antibiotic therapy. ये लोग क्या करते हैं, जब एंटीबायोटिक दिया किसी को, ट्रीटमेंट किया, उसके बाद देखते हैं क्या एंटीबायोटिक इफेक्टिव रहा इस, इस केस में, ये द-, क्या कहते हैं, जो ये इसको बीमारी थी पूरी तरह से ठीक कर दिया, अब कोई दिक्कत तो नहीं है। जब वो उनको एक मिल जाता है, रिव्यू कर लेते हैं, उनको एक परफेक्ट आंसर मिल जाता है कि हाँ ये पूरी तरह ठीक रहा, तो उसको नोट कर लेते हैं। फर्दर किसी के ऊपर फिर क्या है, वापस वही थेरेपी अप्लाई करते हैं, तो उससे क्या होता है, आसानी रहती है। They can educate patient on effective and safe use of antibiotic. वो एजुकेट करेंगे पेशेंट को कि एंटीबायोटिक का सेफ यूज कैसे हो सकता है, किस तरह से प्रॉपर लेना है और किस तरह से इसके मिसयूज से बचा सकता है। तो ये सब मतलब कहीं ना कहीं हमें एंटीबायोटिक का मिसयूज नहीं करना है। जब भी एंटीबायोटिक का मिसयूज होता है या सही तरीके से इस्तेमाल नहीं होती है, तभी रेजिस्टेंस पैदा हो जाता है माइक्रोब्स के अंदर, ठीक है ना। और अगर रेजिस्टेंस पैदा हो जाएगा तो क्या होगा, दवाइयां उनके ऊपर असर नहीं करेंगी, फिर हैवी हैवी दवाइयां चलती हैं, बहुत लंबे टाइम तक दवाइयां चलती हैं, तो लोड पड़ता है पेशेंट के ऊपर। क्लियर है बातें? तो ओके, और ये है अपना mind nurture ऐप, ठीक है। तो ये अपना क्या था, लेक्चर था, पूरा कंप्लीट लेक्चर हो गया। और अब समझते हैं हम लोग अपने कुछ खास बातें अपने mind nurture ऐप के बारे में, आओ जानते हैं। तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां, प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू, और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के 10 नंबर के ये आते हैं, 10 नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस 2 मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, 5 मार्क्स की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से 15-20 क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके 100-150 क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट exit exam के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे exit exam में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो exit exam बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए।
पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की, फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है। महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.